स्टेट एसोसियेशन और कप्तान से विवाद करीबन एक साल तक क्रिकेट से सस्पेंड हो जाना लेकिन बावजूद इसके कुछी सालों में इंजियन टीम में सेलेक्शन का कॉल आना यकिनां दीपक खुड़ा की कहानी किसी फिल्म सफर से कम नहीं लगता है तारीख थी 26 जनवरी 2022 रात करीब 11 बजे दीपक के फोन के रिंग लगातार बजती चली जा रहे थी क्योंकि उसके कुछ मिनट पहले भारती क्रिकेट कंट्रोल बोड यानी BCCI ने वेस्ट अंडीज के खिलाफ घरेलू सिरिंखला के लिए भारती टीम का ऐलान किया था और जिसमें दीपक खुड़ा को भारत की वंडे टीम में सेलेक्ट कर लिया गया था सेलेक्टर्स का ये फैसला खुद लोगों के साथ साथ दीपक के लिए भी हैरान करने वाला था क्योंकि जहां आज से साल भर पहले उनकी जिन्दगी में सिर्फ निराशा का दौर था जिन्दगी अंधकार में थी और लग रहा था कि अब उनका क्रिकेट करियर खत्म होने की कगार पर खड़ा है वहां कुछी सालों में उनकी लाइफ का सबसे बड़ा खुशी का पलाया था सेलेक्टर्स के इस फैसले पर कई लोगों को हैरानी हुई क्योंकि सभी ये जानना चाहते थे कि आखिर किस बिहाफ पर दीपक हुड़ा को इंडियन टीम में शामिल किया गया है जबकि उनका हालिया फार्म कोई खास नहीं रहा है पर शायद ही किसी को ये पता होगा कि डोमेस्टिक सर्किट में ये खिलारी पिछले कई सालों से लगातार रन बना रहा है इसके लावा एक समय ऐसा भी आया था जब हुड़ा को अपनी स्टेट टीम छोड़ कर दूसरे स्टेट से खिलना पड़ा था उनके करियर में एक ऐसा भी मोड़ा आया था जब वो काफी मुश्किल दोर से गुजर रहे थे उन्हें दिगचों का सहारा मिला तो चलिए जानते हैं इस रिपोर्ट में दीपक हुड़ा की पुरी कहानी दीपक हुड़ा 19 अप्रेल 1995 को हरियाणा के रोहतक में जन्में इस खिलाडी का पुरा नाम दीपक जगबीर हुड़ा है हाला कि क्रिकट की फिल्ड पर प्यार से उन्हें सब हरियाणा हरिकेन के नाम से भी बुलाते हैं उनका जन्म भले ही हरियाणा रोहतक में हुआ था पर उन्होंने अपने क्रिकट का सफर बड़ोदा टिम के साथ शरू किया था दीपक के पिता जगबीर हुड़ा पेशे से एक आम व्यापारी है और शहर के अंदर ही उनके पिताची की एक दुकान भी है वहीं उनकी मा एक नॉर्मल हाउस वाइफ है हुड़ा को बच्पन से ही क्रिकेट खेलने का शौक था और इसी शौक के चलते उन्होंने क्रिकेट में ही करियर बनाने का ठान लिया हुड़ा साल 2014 में पहली बार सभी की नजर में आये जब उन्हें अंडर 19 वर्ल्ड कप में सलेक्ट किया गया और वहाँ उन्होंने अपने प्रदर्शन से सभी का ध्यान अपनी तरफ खेंच लिया इस वर्ल्ड कप में दीपक हुड़ा का प्रदर्शन काफी अच्छा रहा भारत की तरफ से वो दूसरे सबसे ज़ादा रन और सबसे ज़ादा विकेट लेने वाले गेंदबाज रहे हरियाना के इस आल राउंडर ने कुल 6 मैच खेले जहां बल्ले बाजी करते हुए 78.33 की जबरदस्त औसत और दो अर्दशतक की मदद से 235 न लगाए इस दोरान 76 नौट आउट उनका सरवाधिक स्कुर रहा पूरी टुनामेंट में दीपक के बल्ले से 19 चोके और 6 धमाकेदार चखके देखने को मिला यहीं से लोगों ने उनके अंदर लंबी हिट्स मारने की काबिलियत पहचान लिया था अंडर 19 में अपनी काबिलियत साबित करने के बाद हुड़ा को उनके अच्छे प्रदर्शन का इनाम भेज जल्दी ही मिल गया उन्हें पहले IPL में राजस्थान रोयल्स ने साइन कर लिया यहां उन्होंने अपना पहला मुकाबला खेला पंजाब किंग्स के खिलाफ और अपने पहले ही मुकाबले में दीपक ने बेहद आकरामक बल्लेबाजी करते हुए 15 गेंदों में 200 की स्ट्राइक रेट से 1 चौके और 3 चौके समय 30 रन बना डाले और फिर दूसरे ही मैश में फिर से एक बार उन्होंने मुश्किल में दिख रही राजस्थान को अपनी शांदार बल्लेबाजी से जीत दिलाई उन्होंने केवल 25 गेंदों में 3 चौके और 4 चौके की मदद से 54 रनों की तूफानी पारी खेल कर ना केवल अपनी टीम को जीत दिलाई बलकि मैन आफ दे मैच भी अपने नाम कर लिया अपने पहले ही IPL सेजन में दीपक उड़ा एक पावरफुल हीटर के रूप में पहचाने जाने लगे और फिर उसी साल 2014 में बड़ोदा की टीम लेकिन गेंच से दो एहम विकेट लेकर अपनी यूटिलेटी सावित कर दी इसके बाद तो पूरे टूनामेंट में दीपक उड़ा का जलवा देखने को मिला उन्होंने कुल चार मुकाबले खेले जहां 50.5-0 की लाजवा बहुसत से 202 रन बनाए इस दोरान दीपक के बले से दो अर्दिशतगी पारी भी निकली वहीं गेंदबाजी करते हुए ये ओफ स्पीनर बड़ोदा के लिए सबसे ज़ादा विकेट लेने वाला गेंदबाज बना हुड़ा ने टूनामेंट में कुल 10 विकेट जटके इस दोरान 55 रन देकर 5 विकेट उनका बेस्ट बॉलिंग फिगर्स भी सावित हुआ विजे हजारे में शांदार प्रदर्शन के बाद इस ओल राउंडर ने अपने फर्स्ट क्लास करियर के शुरुआत भी 2014 में ही दिसंबर महीने में की जहां अपने पहले ही फर्स्ट क्लास मुकाबले में दीपक का बला जोरदार तरीके से बोला बंगाल के खिले गए अपने पहले फर्स्ट क्लास मुकाबले में उन्हें गेंच से तो कामयाबी नहीं मिली लेकिन बल्ले से उन्होंने शांदार शतक लगा दिया दीपक ने 171 गेंदों में 9 चौके और 3 चौके की मदद से 114 रनों की शांदार पारी खेली इसके बाद साल दर साल दीपक डोमेस्टिक सर्किट में रनों का अमबार लगाते रहे साल 2016 के रनजी सीजन में दीपक ने एक मैच में अपने बल्ले से सभी को प्रभावित कर दिया दीपक ने पंजाब के खिलाफ एक रनजी मुकाबले में सिर्फ 354 गेंदों में 25 चौके और 6 चौके की बदोलत रेकॉर्ड नाबाद 293 रनों की शांदार पारी खेल दी उसी साल के आईपियल उक्षन में सन्राइजर्स हैदराबाद ने सबको चौकाते हुए दीपक हुड़ा को 4.2 करोड की मोटी रकम पर खरीद लिया हाला कि यहां से आईपियल में उनके प्रदर्शन का ग्राफ नीचे गिरता रहा हैदराबाद में जो भरोसा उनके उपर दिखाया था वो उस पर खरी नहीं उतरे लेकिन दूसरी तरफ डोमेस्टिक सर्केट में दीपक हुड़ा शांदार प्रदर्शन जारी रखे हुए थे पर फिर दीपक हुड़ा के करियर में एक ऐसा मोड आया जिसके बाद उन्हें खुद को ये लगने लगा था कि शायद अब उनका क्रिकेट करियर खत्म हो जाएगा दरसल साल 2021 में सेयद मुश्ताकली ट्रॉफी का आगाज होने वाला था जिसके बाद बड़ोदा क्रिकेट एशोसियेशन को खत लिक कर हुड़ा टीम का बायो बबल छोड़ कर चले गए लेकिन नियती को शायद कुछ और ही मंजूर थी हुड़ा के जीवन में दोनों पठान प्रदर्स यानि यूसफ पठान और इर्फान पठान एक उम्मीद की किरड़ बन कर आए और उन्होंने हरियाणा के इस यूवा खिलाडी के करियर को वापस से एक नई रह दिखाई एक इंटर्व्यू के दोरान दीपक ने इस बात को मीडिया में भी ये बताया है कि कैसे दोनों ही भाईयों ने उनकी इस मुश्किल टाइम में मदद की थी दीपक के मुताबिक दोनों ने कभी उन्हें निराश नहीं होने दिया और जब वो BCA में सस्पेंट हो गए थे तब उन्होंने दीपक को IPL खेलने के लिए तयार किया था और उनका confidence बढ़ाया जिसके बाद दीपक दोनों पठान बंधों के साथ में बड़ोदा के मोती बाग मैदान और पुलिस ग्राउंड में घंटो नेट प्रैक्टिस किया करते थे बैटिंग प्रैक्टिस करने के बाद इरफान उनसे बॉलिंग भी करवाया करते थे जहां एक तरफ सस्पेंशन के बाद दीपक को ये भी भरोसा नहीं था कि IPL खेल पाएंगे या नहीं वहीं पर पंजाब किंग्स की मैनेजमेंट और अनिल कुंबले ने इस युवा खिलाडी पर भरोसा जदाया और IPL 2020 के आॉक्शन में पंजाब ने उन्हें 50 लाग की बेस प्राइस पर खरीद लिया जहां पंजाब के साथ उनके दोनों ही सीजन काफी जादा बहतरीन गए IPL 2020 में हुड़ा को साथ मुकाबले खेलने का मौका मिला और वहां दाए हाथ के इस विसपोटर कॉल राउंडर ने लोवर मिडिल ओडर में 101 की जबरदस्ट एवरेज और 142 की खतरनाक स्ट्राइक रेट से रन बनाए इस दोरान राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ खेली की 62 रनों की नाबाद पारी के दोरान उनके पावर गेम्स ने सभी का ध्यान उनकी तरफ खिंच लिया उदर डोमेस्टिक सर्गेट में एक साल का सस्पेंशन जेलने के बाद हुड़ा ने 11 साल तक बड़ोदा के लिए खेलने के बाद राजस्थान की टीम से खेलना शरू कर दिया और उसके बाद तो उन्होंने रनों का ऐसा पहाड खड़ा किया कि हर कोई हैरान रह गया पिछले साल हुए शायद मुस्ताकली ट्रॉफी में इस क्रिस्पोर्टक बलेबाज ने 6 मैचों में 74 की जबरदस्त और 168 की धाउसु स्ट्रैक रेट से 294 रन लगा दिये और पूरे टूनामेंट के दूसरे हाइस्ट रन गिटर भी बने उनकी इस प्रदर्शन के बाद राजस्थान क्रिकेट एशोसीेसन ने उन्हें विजए हजारे ट्रॉफी में टीम की कमान सौंब दी और इस टूनामेंट में खेले गए 6 मुकाबलों में हुड़्डा के बल्ले से 199 रन निकले जिसमें करनाटक के खिलाफ एक शत्गी पारी भी शामिल थी लेकिन इन सबसे उपर दीपक हुड़ा के लिए 2022 के शुरुआत किसी सपने से कम नहीं हुई है साल के पहले ही महीने में राजस्थान से खेलने वाला हरियाना का ये विसफोटर कॉल राउंडर भारती टीम में भी जगह बनाने में काम्याब हो गया है जहां एक साल पहले तक उन्हें ये भी नहीं समझा रहा था कि उनके जीवन में अब क्या नया मोड आने वाला है वहाँ पर पूरी तरीके से हुड़ा के लाइफ ने एक यूटर्न ले लिया है और अब ये खिलाड़ी भारती टीम में अपनी जगह पकी करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ना चाहेगा तो दोस्तों ये थी धीपक खुड़ा की कहानी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेर करें और ऐसे ही शांदार खबरों के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे योटूब चैनल क्रिकेट इन इंडिया को धन्यवाद